तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि dobulk.com पे कैसे registration करेंगे बहुत easy registration है सबसे पहले अपने browser में जाए Chrome में और यहाँ पे सिर्फ आपको simple dobulk.com लिखना है जैसे ही आपने लिखा तो यहाँ हमारी website खुल जाएगी तो website खुलते ही आपको यहाँ पे articles दिखने लगेंगे नीचे आएंगे आपको यह articles दिख रहे हैं तो आप किसी भी articles का इसमें price नहीं दिखेगा आपको view price पे click करना है तो जैसे view price पे click करेंगे तो एक यह छोटा सा login page बन जाएगा खुल जाएगा तो आपको इस पे create new account यह सबसे नीचे लिखा है create new account उस पे click करना है सबसे पहली बार यह करा आपने और आपकी जो email address है आप वो डालिए इस पे मैं डाल रहा हूँ अपना email address जो आपके mobile में registered email address हो जिस पे mails आती हो वो आला email address डालिएगा ताकि आपके पास OTP आपाए यह मैंने email address डाला मैंने send OTP का जैसे ही बटन दबाया तो अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे OTP मेरे mobile में mail पे आया यह देखिए मेरे पास OTP आगया इसका number है 1258 बस simple है आपको यहाँ पे OTP डालना है 1258 यह बस मेरा अब यह छोटा सा registration basic information form है इसमें आपको भरनी है details आपकी shop का नाम है सबसे पहले shop का नाम है आपका एक यह shop का नाम भरा जैसे मैंने यहाँ पर भरा अपनी shop का नाम और अपना address जो आपकी shop का address है वो डालिए आप इसमें shop की address डालने के बाद pin code डालिए जो आपके area का pin code है उसके बाद city जो आपको जिस station पर delivery मंगवानी हो उस station का address डालिए जो आपकी shop का city हो वो वाली city डालिए और फिर state डालिए state डालने के बाद अपना mobile number डालिए जो आपका mobile number हो मैं डाल रहा हूँ अपना mobile number और अगर WhatsApp number same है तो same ही number आप WhatsApp number डुबारा डाल सकते हैं और अगर आपका चेंज है WhatsApp number change है तो फिर आप WhatsApp number डूसरा अपना डालिए बहुत सारे लोगों के WhatsApp number अलग होते हैं phone number अलग होते हैं तो यह डालने के बाद अपना नाम डालिए मैं अपना डालना हूँ यहाँ पर सिफीरो अपना खुद का नाम डालना है आपको और यह email address आ जाएगा फिर जीस्टी नंबर में optional डियावा है आपके पास अगर जीस्टी है तो इसको फिल कर दिए ट्रांसपोर्ट का नेम है जैसे मैं डालना हूँ XYZ ट्रांसपोर्ट आपका कोई अगर पर्टिकुलर ट्रांसपोर्ट है तो वो ट्रांसपोर्ट डालिए और ट्रांसपोर्ट का मोबाइल नंबर दे दीजिए आप अगर आपके पास है और create पासवर्ट में जो भी आपको आगे के लिए लॉगिन में आपको यही email address लगेगा और जो भी आपको easy password आपका मैं 1234 डाल रहा हूँ आप अपने हिसाब से अपना पासवर्ट जो आपको याद रहा है वो डालिए 1234 अब यह मैंने जैसे ही submit करा submit करते ही बस अब यह सारी चीज़ें खुल गई है आपकी और आपका यह login हो चुका फर्स टाइम अब आप किसी भी यहाँ पर सर्फ कर सकते हैं हमारी website पर article का rate दिख रहा है आपको अब आपको मान लीजे कोई article पसंद आता है यह selfie article है आपने view details करा इसके आपको color लिख जाएंगे इसमें हमारे पास दो color है आपको इसमें दूसरा color अगर खरीदना है तो यह खरीदिए आप इस पे क्लिक करिए और इसका size set यहाँ पे लिखावा है 40-43 available है तो आपको एक set लेने हैं दो set लेने हैं तो इस पे यहाँ पे दो set लिख दिया मैंने और add to card कर दिया अब इसके बाद आपको दूसरे product पे जाना है यह आपका your product has been added का message आ गया अब आपको दूसरे product पे जाना है अगर तो यहाँ पे नीचे आपको सारी product screen दिख जाएंगी आपको दूसरा product कोई भी product add करना है cart में अपने तो यहाँ से click करके तो आप ऐसे ही करकर के कोई से भी product यहाँ पे order दे सकते हैं last में ultimately आपको minimum four sets के order देने है ताकि आपको हम booking दे पाएं मैंने पास set का order दिया यहाँ पे और buy now का option कराएं मैंने जैसे ही मैं buy now करूंगा तो आपका cart यहाँ पे पूरी details आजाएगी आपका amounts इतना पे करना है यह आपके mail पे भी place order जैसे ही आप इसको करेंगे तो आपके पास यह mail पे यह सारी चीज़े पहुच जाएंगी delivery की details आप से पूछेंगे और last में final में place order कर देना है आपको आपका order place हो गया और आपके mail पे आ चुका है banks की detail आपके mail पे आ चुकी है आप payment करिए हमें whatsapp पे call करिए message कीजिए और आपको delivery की details हम बता देगे